जैस्री कृष्ण में तुरों फिर एक बार बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे दैनिक राश फल की दैनिक राश फल में आपकी राशी के राशी फल की चर्चा करेंगे ये राशी फल चंदराश पराधारित है यानि मून साइन पर जिन लो जिनके पास जन कुंड़ी नहीं है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम राश से जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राश से देखवत सुन सकते हैं तो चलिए मित्रों सुरू करते हैं आज का राशिफल जान लेते हैं आज आपका साहस बढ़ा हुआ रहेगा, संबंधों का लाब मिलेगा, करियर कारोबार में रुची रहेगी, महत पूर्ण कारे बनेंगे, कम दूरी की आत्रा संभब है, महत पूर्ण मामलों में तेजी दिखाएं, आलस से बचे मेहनत पर विश्वास रखें, लोगों के कारे की सरहना करें, समान दें उनको, आज का दिन नई सुरुआत के लिए सही है, किसी नए अपसर में जिन्दगी बदलने की च्छमता है, लेकिन आपको उसे समय रहते पकड़ना होगा, समय रहते लिया गया निर्णे, आपके लिए काफी महत पूर्ण यवं लाफकारी बदला ला सकता है, आज के दिन अपनी दिन चर्या में अच्छे परिवर्तन लाने की कोशिस कर सकते हैं, साहस पराक्रम में आज के दिन परधी देखने को मिलेगी, और कुछ जा तक सेर बाजार में पैसा आज के दिन लगा सकते हैं, पारिवारिक जीवन में छोटे भाई वेहनों के साथ अच्छा समय आज आप बिता सकते हैं आप आत्म निर्वर महसूस कर रहे हैं अभी आप आत्म निर्वर महसूस कर रहे हैं अकेले रहने के लिए समय निकाले खुद पर विश्वास और प्रिये जनों का प्यार आज आपको आपके कारी छेत्र में आपके आफिस में प् इस्त्रम के सहारे भागे खुद बदल सकते हैं और अगर हमें भागे लिखना नहीं आता तो परिस्थितियां भागे स्वयम लिख देती हैं व्यापार या नौकरी में परिमर्तन करना चाहते हैं तो ये समय उचित है अपने विकास के लिए नए कार्यों और नए अपसरों को खोजें अब आपकी सभी उजनाय आपके जीवन की बेहतरीन उजनाय सावित हो सकती हैं आपको अन्य लोगों की भी पूरी मदद मिलेगी खुद पर विस्वास रखें आप साधारन को भी असाधारन में बदल सकते हैं बस कुछ करने की हिम्मत करें आप विस्वशनी भी वना सकते हैं आपका उधार सुभाव आज आपके लिए कोई खुशनुमा पर लेकर आ सकता है आज आपको पैसा उधार देने से बचना चाहिए अगर आप अपनी घरेलू जुम्मेदारियों को अंदेखा करेंगे तो परिवार के सदस्यों से बाद विवास संभब है नई योजनाय आकर सक होंगी और अच्छी आमदनी का जरिया सावित होंगी दिन की सुरुआत भले ही थोड़ी ठकाऊ रहे लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा आपको अच्छे फल मिलने लगेंगे दिन के आखिर में आपको अपने लिए समय मिल पाएगा और आप क कारियों में सकारात्मक प्रणा मिलेंगे इस समय लाफदायक परिष्थितियां बन रही हैं अपनी उर्जा और छमता का भर पूर सद्प्योग करें और लापरवाही और आलस जैसी बातों बाते अपने उपर हाबी ना होने दें बहुत अधिक सोच बिचार करने से कोई महत प्रणुपलब्धी हास से निकल भी सकती है पती पतनी के भी सुकत ताल मेल रहेगा किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात आपको उर्जावान और तरो ताजा कर देगी आज किसी बात को लेकर मन में अपने रहेंगे पिछले कुछ दिनों से अलग-अलग दिसाओं में आपका मन भाग रहा है और नेड़ा लेने में आप असमर्थ रहेंगे अपने कारिस्थल पर मुद्दों के बारे में इस पष्ट और उचित नेड़ा लेने में सच्छम होंगे आज आपको किसी ऐसे विक्त के साथ संपर्ग में आने की संभाबना है जो आपके भविस्थ क के साथ आनन्द मना सकेंगे प्रियेजन की निकटता और वहवाइक जीवन की मधूरता का आनन्द ले सकेंगे आपको बित्तिय लाव होगा और समाज में मान संभान प्राप्त कर सकेंगे करियर में अनकुलता बनी रहेगी ब्यापार में उमीच से अच्छी सफलता मिलेगी काम काज अच्छा रहेगा बिजनिस में प्रभाभी रहेंगे वेपसाई गत्विधियाँ बेहतरीन रहेंगी इंसुरेंस पॉलिसी आदिसे सम्मंदित बिजनिस में फाइदे मन इस्तेतियां बन रही हैं जो लोग इंसुरेंस बिजनिस से जुड़े हैं उनको आज हो सकता है इस समय कंप्टीशन भी बढ़ा रहेगा और नौकरी में किसी सही योगी की गत्विधियों से आप परिशानी में पढ़ सकते हैं आप अपनी कठोर मिहनत के बल पर मानिता और प्रतिश्ठार जित करेंगे आपके खर्चों में वृद्धी हो सकती है इसलिए अपने खर्चे और निवेस को कम करें जातका आज करियर छेत्र में उननती पा सकते हैं आईटी छेत्र में अगर आप कारण रहत हैं तो आपको कोई प्रोजेक्ट आज के दिन पूरा हो सकता है पारिवारिक जीवन में सकारात्मा बदलाव देखने को मिलेंगे आज के दिन आपके आत्मिस्वास में भी ब्रद्धी होगी और सुनियोजी ढंग से आगे बढ़ेंगे बहतर प्रणाम मिलेंगे नए लोगों से मेल जुल बढ़ाएंगे संबंधों में सहज रहेंगे करियर कारोबार में अच्छा करेंगे इसमर सकती बढ़ेगी निजी मामले अनकूल रहेंगे और ब्यापारिक मामलों में बहतर रहेंगे लाब बढ़ेगा योजनाओं को गती देंगे सकृता से कारी करेंगे कारे ब्यापार बढ़ते रहेंगे आपके प्रभाव में ब्रद्धी होगी प्रवंधन से जुड़ेंगे आज आप लंबे समय की युजनाव पर ध्यान के इंद्रित करेंगे आप अपनी सकारात्मक और संतुलिस सोच के द्वारा गर और ब्यापार समन्धी किसी भी परेशानी का हल निकालने में आज सच्छम रहेंगे रचनात्मक और धार्मिक रिया कलापों के प्रतिभीरु जान बढ़ेगा चुनतियों को शुईकार करना आपके लिए उन्नत के भी मार्क खोलेगा अचानक ही कुछ ऐसे खर्चे सामने आएंगे जिन पर प्रतोती करना बहुत मुस्किल होगा ये समय ब्यापार पर बहुत अधिक फोकस करने का है आपकी सूजबूच कारिश्टल की विवस्था को उचित बना कर रखेगी सरकारी नौकरी में किसी भी प्रकार के अनुचित कार्वें दिल्चस्पी ना ले अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो इस बात का ध्यान रखें और प्रेम की भावना आज के दिन बढ़ेगी परिजनों की सुने आज आज आप अपने परिवार के सदस्यों की आज आप सुनें तो अच्छा रहेगा प्रेम प्रदर्शन में आगे रहेंगे संसकारों को बढ़ावा मिलेगा प्यर्थ के बाद विवाद में आज आप का दिन जा सकता है अपने साथी के साथ आज किसी भी मुद्दे को उठाने से बचें इस समय सांत रहें अपने साथी के तर्क को समझे और उससे विवाद ना करें तो अच्छा है अपने साथी का ध्यान उन खुशनमा पलों की तरफ ले जाएं जो आपने अभी तक उनके साथ में बिताए थे तनहाई आकेलेपन से बचने के लिए अपने और अपने प्रेमी या प्रेमका के बीच में दूरियां ना आने दे ध्यान रखें रिष्टे में मनुटा होना स्वाभाविक है बस समय रहते इन्हें दूर कर ले आज आप अपने प्रेमी या प्रेम का की अत्रिक देखफाल से ये सावित कर देंगे कि आप एक अच्छे साथी हैं आप एक अच्छे पार्टनर है अपने पार्टनर के साथ बेतर समझ बिनाने के बारे में खुच से सवाल कर सकते हैं आप इसी समय किसी और से भी प्रभावित हैं लेकिन ये केवल एक छड़ी का करशन है अगर आपका पार्टनर अच्छा है तो अपने पार्टनर के साथ अधिक समय बिताएं इससे आप सांत रह पाएंगे पार्टनर से बहस करने से बचें सिंगल लोगों को साधी का प्रपोजल मिल सकता है आपकी किसी बास से पार्टनर परिशान हो सकता है इसलिए सोच समझ कर ही कुछ बोले आज के दिन लव लाइफ सामान रहेगी प्रिजनों से तालमिल बना कर रखें सम्मेदत सिल्टा में ब्रद्धी होगी प्रेम सम्मंद मजबूत होंगे सभी प्रशन रहेंगे मित्र साथ देंगे बिनम्रता से काम लेंगे पती पतनी का आपसी तालमिल अच्छा रहेगा पारिवारिक और ब्यापारिक गद्विधियों को उत्तम बनाएंगे प्रेम सम्मंदों में भी और अधिक मजबूती देखने को मिलेगी लब लाइफ के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा साधी सुदा लोगों को जीवन साथी का सहयोग मिलेगा पार्टनर के साथ भूने फिरने जा सकते हैं पार्टनर से सुख मिलेगा स्वास्त के प्रित सजग रहेगा बेक्तित तो प्रभावी रहेगा समझ बढ़ेगी साहस बढ़ेगा और बाहर जाते हुए साथधान रहे गले से समंधित कोई स्वास समस्या हो सकती है इसलिए तला भुना भोजन खाने से बचे खान पान और दिन चर्या के प्रितला परवाही आपके स्वास्त के लिए नुकसान दाएक सावित हो सकती है बेतर होगा कि बिवस्थित दिन चर्या रखें स्वस दिन चर्य आप न अतना और नकारात्मक बातों से दूर रहें क्योंकि इसका असर आपकी कारचंता पर भी पर सकता है आज का दिन आराम से भी इतने वाला है कोई खास काम या चुनोती नहीं होगी काम के सिलसले में कहीं जाना भी पर सकता है जितना हो सके सकारात्मक रहें कुछ खास फैसले आपको करने पर सकते हैं आज आपके नए कदम से जीवन बहतर हो सकता है घर के बातावरण में शुक्सांती बनी रहेगी ब्यापार में सफलता प्राप्त होगी और सह कर्मियों का सहयोग भी आपको प्राप्त होगा तो मित्रों आज मैंने आपसे आपकी राशी के राशीफल के वारे में कुछ चर्चा की ये राशीफल सामाने राशीफल है ये सभी जातकों पर पूरूप से प्रभावी होगा ऐसा बिलकुल भी संभब नहीं है क्योंकि आपकी जनकुली में गुरहों की इस्थिती और आपकी बरत्मांदसा और अंतर दसा और फिर गुरहों के गोचर की इस्थिती इन सभी बातों पर भूहत कुछ निर्भा करता है आप सभी स्वस्त रहें, आईश्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कश्म भवान से प्रार्थना है जै श्री कश्म